नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome to Sgr Education. Four type of sampling errors आज का टॉपिक रहेगा। इससे पहले आप लोगों को पता होगा मैंने चार वीडियोस डाले थे चैनल पे जो कि आपके types of sampling पे थे। उन्हें अच्छे से कर लीजिएगा because paper में सैम्पलिंग जो है वो बहुत पूछा जाता है सवाल पे, पेपर वन के एग्ज़ाम में भी और इवन जो research आता है कॉमर्स के सेक्शन में भी। अब हम करेंगे four type of sampling errors. उसके बाद एक वीडियो आएगा कल शाम को पाँच बजे sampling errors के अलावा non sampling errors का, और उसके अलावा एक और आएगा जो कि है selection bias के टाइप्स। तो ये तीन वीडियोस आपको आज शाम को पाँच बजे, फिर अगले दिन पाँच बजे और उसके अगले दिन पाँच बजे जो है वो वीडियोस चैनल पे मिल जाएंगे। Subscribe कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए वीडियो आते ही। और साथ ही साथ आपको पता है कि Unacademy पे मैं पढ़ाता हूँ, Unacademy पे प्लस Subscription आप ले सकते हैं, जो कि प्राइजेस बढ़ने वाले थे Subscription के, अब वो पंद्रह जुलाई तक नहीं बढ़ेंगे। उससे पहले अपना प्लस Subscription या पेड Subscription Unacademy का with the code NaveenSakh live ले लीजिए और आपको छः महीने Subscription और बारह महीने Subscription लेने पे दो मंथ्स का Subscription जो है वो एडिशनली एक्स्ट्रा भी मिल सकता है। और वहाँ पर आप कॉमर्स और पेपर वन मुझसे पढ़ सकते हैं with the code Naveen Sakh live subscription लेके। क्या होते हैं सैम्पलिंग के एरर्स? देखिए, हम बात करते हैं हमारी पॉपुलेशन की, और पॉपुलेशन में से अगर हम कुछ लोगों को रैंडमली सेलेक्ट करते हैं तो रैंडमली सेलेक्ट करने के दौरान जो एरर हम कमिट करते हैं उसको हम सैम्पलिंग का एरर कहते हैं। देखिए, हम अगर पॉपुलेशन के सभी लोगों को अपनी research में शामिल करना चाहेंगे तो वो सेंसस कहलाएगी। तो हम क्या करते हैं, उसका एक छोटा भाग जो है वो सैंपल के तौर पे लेते हैं और फिर सैंपल पे रिजल्ट्स को निकाल के जनरलाइज कर देते हैं पूरी पॉपुलेशन पे। लेकिन इस प्रोसेस के दौरान एरर्स कमिट हो सकते हैं। तो sampling errors वे स्टैटिस्टिकल एरर्स होते हैं जो अराइज होते हैं जब एक सैंपल रिप्रेजेंट नहीं कर पाता पूरी पॉपुलेशन को। तो ऑब्वियस सी बात है, सैंपल को आप क्यों चुनते हैं? क्योंकि वो रिप्रेजेंटेटिव होता है पॉपुलेशन का, और ये पूरी कोशिश की जाती है कि सैंपल रिप्रेजेंट करे होल पॉपुलेशन को। लेकिन जब सैंपल रिप्रेजेंट नहीं करता होल पॉपुलेशन को तो हम उसे सैम्पलिंग एरर की टर्म देते हैं। जो हमारी रियल वैल्यूज़ है पॉपुलेशन की और जो वैल्यू हमें मिली है हमारे सैम्पल्स का इस्तेमाल करते हुए, अगर इन दोनों के बीच में एक डिफरेंस आएगा तो उसे हम सैम्पलिंग एरर की टर्म का नाम देते हैं। Sampling errors कब अकर होते हैं? जब न्यूमेरिकल पैरामीटर्स किसी एंटायर पॉपुलेशन के जो डिराइव किए गए हैं सैम्पल से वो फिट ना बैठते हों। सिंस होल पॉपुलेशन इंक्लूड नहीं की गई थी सैम्पल में, तो पैरामीटर्स जो डिराइव किए गए हैं अगर वो अलग आएंगे आपकी होल एक्चुअल पॉपुलेशन से, तो हम ये कहेंगे कि सैम्पलिंग का एरर कमिट हुआ है। अब इससे क्या होता है कि रिजल्ट्स वेरी करते हैं, रिजल्ट डिस्टॉर्ट हो जाते हैं और इनकरेक्ट कंक्लूजन्स जो है वो कहीं ना कहीं हमारे सामने आती है। तो जब sampling errors को हम एक्सप्लेन करें तो हम ये कहेंगे कि sampling errors डेविएशंस हैं जो कि हमने सैंपल को रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे टेस्ट किया और जो एक्चुअल वैल्यूज़ हमें मिलनी चाहिए थी उसके बीच का, तब हम ये मानेंगे कि एरर्स कमिट हुए हैं। तो is the sample value for the value of the true population emanating from the fact that sample is not the actual representative of a population of data. Since हम ये कह सकते हैं कि फॉल्ट है डेटा कलेक्शन में, तो जो रिजल्ट हमको मिले हैं सैम्पलिंग से वे इनवैलिड हो जाते हैं। फर्दर हम ये कहेंगे कि जब एक सैंपल को सेलेक्ट किया जाता है randomly on the basis of कि भाई एक कुछ हद तक आप देखोगे कि सिलेक्शन का बायस भी आ सकता है, और अगर वो बायस ये हम देखें कि fail to denote the whole population, तो सैम्पलिंग के एरर्स को जो है वो माना जाएगा कि सैम्पलिंग में एरर अकर हुआ है। तो किसी भी तरह का बायस भी अवॉइड करना है। और ये कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है? अगर एनालिस्ट सेलेक्ट करे सबसेट्स और सैम्पल्स ऑफ द डेटा को जो कि इफेक्टिवली होल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हों। Sampling errors जो हैं वो अफेक्ट होते हैं कई तरह के फैक्टर्स में कि साइज़ क्या है सैंपल का। देखिए बहुत कम साइज़ ऑफ सैंपल नहीं ले सकते, जितना साइज़ ऑफ सैंपल ज़्यादा होगा उतने एरर्स रिड्यूस हो जाते हैं। डिज़ाइन ऑफ द सैंपल पे जो है वो एक फैक्टर के रूप में काम करता है। पॉपुलेशन वेरिएबिलिटी क्या है? पॉपुलेशन लगभग एक जैसी है तो दिक्कत नहीं आती, पॉपुलेशन वेरिएबल बहुत ज़्यादा है, अलग-अलग किस्म के लोग हैं तो दिक्कत आती है। और सैम्पलिंग फ्रैक्शन क्या होगी? तो देखिए जैसे जैसे आप इंक्रीज़ करेंगे सैम्पल का, और ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ सवाल है एक आपके पेपर में कि जैसे जैसे सैम्पल साइज़ इंक्रीज़ होगा तो हम स्टैटिस्टिकल रेगुलरिटी की तरफ बढ़ते हैं, माने कि सैम्पलिंग एरर हमारा कम हो जाएगा। और अगर हम रिड्यूस करना चाहते हैं इसे बाय हाफ, तो सैंपल जो है वो इंक्रीज़ कर दीजिए चार गुना। ये भी ये रूल कहा जाता है कि अगर आप सैम्पलिंग एरर को रिड्यूस करना चाहते हैं आधे से, तो आपको चार गुना से अपना सैंपल बढ़ा देना चाहिए। और सेलेक्टेड सैम्पल्स अगर बहुत कम है तो ये इनएडिक्वेटली हो सकता है कि रिप्रेजेंट कर रहा हो होल डेटा को, एंड एनालिस्ट जो है वो सेलेक्ट कर सकता है ज़्यादा नंबर ऑफ सैम्पल। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास सौ लोग हैं, हम ना दो ही किस्म के लोगों को सैंपल में ले लेते हैं और हम सोचते हैं कि ये सौ के सौ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। मान लीजिए सौ लोगों में जो हमारी एक्चुअल पॉपुलेशन थी चार तरह के मूड वाले लोग हैं, तो क्या दो, दो जो लोग हम सेलेक्ट करेंगे वो भी क्या दो मूड्स को रिप्रेजेंट करते होंगे? हो सकता है एक ही मूड को रिप्रेजेंट करते हो, तो बाकी सौ के चार मूड्स को तो रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। लेकिन हम अपना सैंपल अगर दो से जो है वो दस कर देंगे या दस से पंद्रह लोगों पे सैंपल करेंगे, तो ये बात मान ली जाएगी कि हम चारों मूड वाले लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे सैंपल में। तो कैटेगरी क्या होती है sampling errors की, कि पॉपुलेशन स्पेसिफिकेशन एरर होता है, सिलेक्शन एरर होता है, सैंपल फ्रेम एरर होता है और नॉन रिस्पॉन्स का एरर होता है। जब हम ये कहेंगे कि पॉपुलेशन, और यही फोर टाइप्स हैं बेसिकली, पॉपुलेशन स्पेसिफिक एरर तब होगा जब एनालिस्ट जो है, जो research कर रहा है, वो समझेगा नहीं कि किसको सर्वे करना है। तो एक जैसे मान लीजिए कि ब्रेकफास्ट सर्वे सर्वे है ब्रेकफास्ट सीरियल्स के लिए, तो पॉपुलेशन जो है can be the mother, children और एंटायर फैमिली। तो ये कोई भी व्यक्ति हो सकता है। अब अगर बंदा जो research कर रहा है, एनालिस्ट कर रहा है, उसको समझ में नहीं आया कि किससे मुझे सर्वे करना है, किससे मुझे जानना है, तो पॉपुलेशन स्पेसिफिकेशन वो नहीं कर पाया है और ये एरर कमिट हो गया सैम्पलिंग का।
सिलेक्शन एरर क्या होता है कि जब सर्वे पार्टिसिपेशन जो है वो सेल्फ सेलेक्टेड होती है रिस्पोंडेंट्स के द्वारा, implying only those who are interested respond, कि भाई जो सिर्फ इंटरेस्टेड है ना वही आएगा सैंपल में, बाकी जो बंदा इंटरेस्टेड नहीं है वो आएगा ही नहीं, तो सिलेक्शन का एरर हो जाएगा। क्योंकि सिलेक्शन का एरर हम अगर लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए एनकरेज करते हैं किसी चीज़ में तो उसको कम किया जा सकता है। सैंपल फ्रेम एरर क्या होता है? ये तब आकर होता है जब एक सैंपल को सेलेक्ट किया जाता है from the wrong population data. अगर गलत पॉपुलेशन डेटा से एक सैंपल आप सेलेक्ट करोगे तो सैंपल फ्रेम एरर आएगा। और साथ ही साथ नॉन रिस्पॉन्स का एरर क्या होता है कि भाई अगर हमने एक यूज़फुल रिस्पॉन्स को जो है वो ऑब्टेन ही नहीं किया तो ये तब होता है या तो इनएबिलिटी हो टू कॉन्टैक्ट पोटेंशियल रिस्पॉन्डेंट्स या वो रिफ्यूज़ कर दें रिस्पॉन्ड करने के लिए, तो आप नॉन रिस्पॉन्स के एरर कहते हैं। तो ये बेसिकली आपके चार टाइप्स हैं। Please subscribe the channel and also hit the bell icon so that कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन फ्री क्वालिटी क्लासेस को और वीडियोज़ को पहुंचा पाएँ। लॉजिकल रीजनिंग का कोर्स चेक करिएगा आप प्लेलिस्ट के अंदर और इंडियन लॉजिक का, जहां पर आप पूरा पढ़ सकते हैं। और आज रात की नौ बजे की क्लास है, People and Environment के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे। ये Free Class है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पहले कमेंट में मिल जाएगा और Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं आप, ताकि आपको रेगुलर Free Classes के नौ बजे की रात की क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। शुक्रिया।